सपने में पैदल चलना या सपने में खुद को पैदल चलते हुए देखना एक बहुत ही अच्छा और सकारात्मक सपना माना जाता है जो की जीवन में तरक्की के लिए मिलने वाले नए अवसरों की ओर तो संकेत करता ही है साथ ही यह सपना जल्द ही घटित होने वाली बहुत सी बातों की और भी संकेत करता है जिसको सपने की विभी नवस्थाओं के माध्यम से सही से समझा जा सकता है जैसे अगर कोई सपने में खुद को अकेले ही पैदल चलते हुए देखता है तो यह सपना आपके जीवन में होने वाले बहुत से पोजिटिव बदलावों की और संकेत करता है जिसमें से हो सकता है कुछ बदलाओ आपको सुरुआत में अच्छे ना भी लगे लेकिन अंत में यही बदलाओ आपके लिए सबसे अच्छे साबित होंगे और अगर कोई सपने में खुद को किसी दूसरे व्यक्ति के साथ या बहुत सारे लोगों के साथ कहीं पर पैदल चलते हुए या जाते हुए देखता है तो यह सपना भी काफी अच्छा माना जाता है और जीवन में मिलने वाले मान सम्मान और तरक्की की और ही इशारा करता है और अगर कोई सपने में खुद को किसी पार कादी में घास पर चलते हुए देखता है तो यह सपना भी जीवन में चल रही परेशानियों के पूरी तरह से खत्म होने की ओर संकेत करता है और साथ ही यह सपना जीवन में तरक्की के लिए मिलने वाले नए अफसरों की ओर भी संकेत करता है और अगर कोई सपने में खुद को किसी टूटी फूटी या टेडी मेरी कठिन चड़ाई या गड़ो वाली सडक या रास्तों पर पैदल चलते हुए देखता है तो यह सपना किसी काम को पूरा करने में आने वाली कठनाईयों की ओर संकेत करता है जिन से बचने के लिए आपको अपने काम करने के तरीकों में थोड़ा सा फेर बदल करने की जरुरत है तभी आप जीवन में कठनाईयों के बावजूद भी मन चाहे परिनाम पाने में सफल रहेंगे और अगर कोई सपने में किसी यातरा पर जैसे की कोई तीर्थ यातरा अदी पर खुद को पैदल चलते हुए देखता है तो यह सपना भी काफी अच्छा माना जाता है और जल्द ही आपकी किसी मनो कामना को पूरा होने की ओर संकेत करता है और अगर कोई सपने में खुद को नंगे पैर पैदल चलते हुए देखता है तो यह सपना आपके निदर स्वेभाव की और संकेत करता है जिसके चलते आप जल्द ही उस मुकाम पर पहुँच जाएंगे जिसके बारे में आप अभी कल्पनाई कर रहे हैं लेकिन उसके लिए आपको मेहनत भी थोड़ी सी जादा करनी होगी